हेलो दोस्तों, आज के इस video में आप सभी का स्वागत है। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं Tata Nexon iCNG मॉडल के बारे में। तो चलिए video शुरू करते हैं। Tata Motors ने इस साल की भारत मोबिलिटी शो में भी Nexon iCNG शोकेस किया था। ऐसे तो नेक्सॉन पेट्रोल, डीजल और ईवी इन तीनों ही पावर ट्रेन्स में आती है, लेकिन CNG में आने के बाद ये इंडिया के साथ साथ दुनिया की भी पहली और इकलौती ऐसी कार होने वाली है जिसमें आपको चारों तरह की फ्यूल ऑप्शन मिलने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं Nexon iCNG की सारी Details, यानी इसके Launch Date से लेकर के price, features, mileage, engine, option, competitor और पावर के बारे में। तो सबसे पहले बता दी कि आपको Nexon iCNG में टाटा पंच, टियागो और टिगोर CNG के जैसे ही ड्यूल सिलेंडर CNG technology मिलने वाली है, जिस कारण से इसकी बूट स्पेस एक नॉर्मल CNG गाड़ी से ज़्यादा होने वाली है। इसके साथ ही Nexon iCNG एक और रिकॉर्ड ब्रेक करने वाली है, क्योंकि ये CNG में भी 1.2 लीटर यानी 1200 सीसी के टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ आने वाली है, जो इसे पेट्रोल में 120 bhp और 170 nm टॉप की पावर देने वाली है। और जब आप इसे पेट्रोल से CNG में स्विच करेंगे तो ये पेट्रोल के मुकाबले में थोड़ी कम पावर जनरेट करेगी और टर्बो पेट्रोल इंजन का मतलब है ये मार्केट में मौजूद बाकी CNG गाड़ियों से ज़्यादा पावर और परफॉर्मेंस निकाल के देने वाली है। और ऐसे तो टाटा अपनी गाड़ियों में बहुत सारी अलग अलग वेरिएंट्स ऑफर करती है, इसीलिए इसमें भी आपको पाँच या उससे भी ज़्यादा अलग अलग वेरिएंट्स मिलने वाले हैं। इसके अलावा इसमें आपको Manual ट्रांसप्लांट तो मिलेंगे ही, साथ ही में आपको Nexon iCNG में automatic transmission का भी ऑप्शन मिलने वाला है। जी हाँ, टाटा अपनी दूसरी गाड़ियों के जैसे ही इसमें भी automatic ट्रांसलेशन ऑफर करने वाली हैं। इसके अलावा लुक्स की बात करें तो इसमें आपको नॉर्मल के जैसे ही सेम लुक मिलने वाली है, बस इसमें आपको पीछे एक एक्स्ट्रा iCNG की बीजिंग मिलने वाली है और इसकी हैवी CNG टैंक को संभालने के लिए इसकी सस्पेंशन में थोड़ी चेंजेस मिलने वाला है। इंटीरियर और फीचर्स की बात करें तो इसकी इंटीरियर भी ऑलमोस्ट नॉर्मल पेट्रोल वाली जैसे ही होने वाली हैं, लेकिन इसमें आपको एक ही एडवांस ECU मिलने वाली है, जिसकी मदद से ये स्मूथली पेट्रोल और CNG में स्विच करेगी और को आप डायरेक्टली CNG में भी स्टार्ट कर पाएंगे। इसके अलावा इसमें आपको 10 इंच की इम्पोर्टेंट सिस्टम, 10 इंच की डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, 360 degree camera, automatic climate control AC, three riding modes, wireless charger, 6 air bag, panoramic sunroof और 16 इंच की अलॉय व्हील्स के साथ ही और भी बहुत सारी फीचर्स मिलने वाली है। इसके अलावा Nexon iCNG की सेफ्टी के ऊपर भी बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है। खासकर इसके टैंक में कोई भी इंसिडेंट से बचने के लिए बहुत सारी एडवांस टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है, जैसे कि इसमें थर्मल इंसिडेंट से बचने के लिए auto guard off CNG technology का यूज़ किया गया है, जो कोई भी फॉल्ट डिटेक्ट होते ही ऑटोमेटिकली CNG को इंजन तक जाने से रोक देती है और अगर आपके CNG टैंक में कोई भी लीकेज होती है तो उस टाइम पे ये खुद ब खुद पेट्रोल में भी स्विच हो सकती है। इसके साथ ही इसकी CNG फीलिंग को फास्ट करने के लिए न्यू NGB वन टाइप की नोजेल को भी यूज़ किया जाने वाला है।
CNG option की बात करें तो उसकी फेयरलेस से लेकर के प्योर वेरिएंट में भी आपको CNG मिलने वाला है और इसके प्राइस भी नॉर्मल के मुकाबले में वेरिएंट वाइज अस्सी हज़ार से लेकर के एक लाख तक ज़्यादा हो सकती है। मोटा मोटी देखें तो Nexon iCNG की स्टार्टिंग प्राइस होने वाली है दस दशमलव चार शून्य लाख से लेकर के पंद्रह दशमलव आठ शून्य लाख रुपए तक, जिसमें इसकी सेकंड बेस या फिर मिडिल वेरिएंट से लेकर के टॉप वेरिएंट शामिल होने वाली है। और Launch Date की बात करें तो Nexon iCNG को इस साल सितंबर से लेकर के अक्टूबर के बीच में इंडिया में लॉन्च करा जाएगा और लॉन्च होने के बाद ये मेनली ब्रेजा CNG को टक्कर देने वाली है। तो दोस्तों ये थी Nexon iCNG, ये अब तक की सारी अपडेट्स। फिलहाल video में इतना है। आपको ये video कैसा लगा है नीचे कमेंट करके बताएं। Thank you for watching. अगर आप लोगों को video पसंद आया है तो video को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।